Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ सेमिया पायसम। ये संक्रांति स्पेशल सेमिया पायसम बना रही हूँ। चले बनाते हैं, लेट्स गो. सबसे पहले एक कढ़ाई लेंगे, उसके अंदर तीन कप पानी डालेंगे। आप कप भी ले सकते हैं, ग्लास भी ले सकते हैं, दोनों का माप सही एक ही होता है। तीन ग्लास ले लिए पानी, इसको हम लोग उबालने रखेंगे। ये थोड़ा उबालने के बाद साइड में रख देती हूँ उसको उबलने के लिए। दूसरा पैन ले रही हूँ, उसके अंदर तीन चम्मच घी डाल रही हूँ। जी, घी डालने से बहुत ही टेस्ट लगता है यह पायसम। हमारे संक्रांति स्पेशल पायसम में घी डलता ही है। इसके अंदर ये ड्राई फ्रूट्स डाल रही हूँ मैं, काजू, बादाम और किशमिश। आपको जो पसंद है ड्राई फ्रूट्स आप इसमें डाल सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा लगता है और एकदम झटपट बन जाता है। फिर इसके बाद सबसे लास्ट में मैं किशमिश डाल रही हूँ, क्योंकि किशमिश जल्दी फ्राई हो जाता है। धीमी आंच में ही फ्राई कीजिएगा गोल्डन ब्राउन होने तक। फिर उसके बाद ये निकाल रही हूँ मैं ड्राई फ्रूट्स। फिर उसी घी में मैं ये एक कप बैम्बिनो है, जो भी सेवियाँ मिलता है बाहर, वही ये डाल दीजिए। इसको धीमी आंच में भी रेड होने तक इसको रोस्ट करेंगे हम लोग। इसके बाद इसको साइड कर देती हूँ मैं, हो गया रोस्ट। फिर उसी में जो गर्म पानी मैंने उबाला था वही पानी वापस मैंने इधर रख दिया है। पानी उबल गया है, उसके अंदर ये मैं सेमिया डाल दे रही हूँ। ये थोड़ा अलग लगेगा आपको बनाते हुए। दूध डालूंगी मैं बाद में। इसको डालने के बाद इसको एक दो उबाल आने देना है ताकि सेमिया पक सके। इस तरह करने से सेमिया पकने के बाद भी गाढ़ा नहीं होता है। अगर आप डायरेक्ट दूध के साथ ही उबालने लगेंगे तो गाढ़ा होते चलता है। इस तरह करके देखिएगा सेमिया आपको बिल्कुल गाढ़ा नहीं होगा ठंडे होने के बाद भी। देखिए सेमिया को मैंने जांच किया, पक गया है लगभग। लगभग पकने के बाद ये दो कप दूध है, अच्छा गाढ़ा उबाल के इसमें डाल दीजिए। अगर मलाई भी होगी तो भी कोई बात नहीं, उसको डाल दीजिएगा। दो कप दूध है, उसको इसके अंदर सेमिया में डाल दीजिए। सेमिया पकने के बाद ही दूध डालिएगा, नहीं तो सेमिया नहीं जल्दी पकता है। अभी तक मैंने शक्कर नहीं मिलाया, शक्कर भी नहीं मिलाएगा, लास्ट में मिलाएंगे हम लोग। फिर इसको भी एक दो उबाल आने दीजिए। इसके अंदर इलायची मैं कुटी हुई डाल दे रही हूँ। आपके पास पाउडर हो तो आप आधा चम्मच डाल लीजिए। फिर ये ड्राई नट्स है जो हम लोग फ्राई करके रखे थे घी में, उसको भी डाल लेते हैं। डाल के इसको अच्छे से उबालने देंगे। एक दो उबाल आने दीजिए। जैसे उबाल आने लग रहा है तो इसके अंदर आधा कप शक्कर डाल रही हूँ। जी हाँ, एक कप सेमिया को मैं आधा कप शक्कर डाल रही हूँ। अगर आप मीठा ज़्यादा खाते हैं थोड़ा चार पाँच चम्मच एक्स्ट्रा डाल लीजिए।
इसे मिलाइए और एक दो उबाल आने दीजिए। आपको अगर मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। कमेंट्स करना तो बिल्कुल ना भूलिएगा। कैसा बना आपसे भी है सेमिया पायसम। देखिए एक दो उबाल आ गया, ये रेडी हो गया सर्व करने के लिए। Thanks for watching और गाइस हैप्पी संक्रांति और बी सेफ और घर में रहिएगा। Thanks for.